बिसमिल्याराराइम्हान, नाजरीन, आज हम कस्टाइब करें नाजरीन होगा, आपको आपको पुव्र से रखें तो नाजरीन आई शुरू करते हैं, सबसे पहले नोगों ने लूद ले लिया एक अब, इसमें हम लोगों ने कस्टाइब को पॉद्र डाल लेना है, तकरीबन 6 बड़े चमच, टी स्पून, ब्राबर करके डालेगा, भार के मत डालेगा, नाजिन हम लोगों ने एक कब दूद ले लिए, इसमें हम जामिल कर लेंगे तकरीबन 6 चमच, और इसे अची तासे मिक्स कर लेंगे, तक इसमें गिल्टी अना पैदा हो, बिस्मिल्ल्य रख्मान रहीम, नाजिन इसकोचीता से मिक्स कर लेंगे, बिल्कुल हलके आतों से, बिस्मिल्ल्य रख्मान रहीम, असलाम लेकुम नाजिन, आज हम जैली बनाने चाहरे हैं, जैली बनाने के लिए हमें जिन अज़्जा के जरूरत है, वह है पानी और जैली, पानी हमने ले लेना है 400 ml, तकरीबन 2 कप, इसे हम बॉल कर लेंगे, और हमनों गोले, जैली ले लिए है, तकरीबन 80 ग्राम, यह देखे न, ऐसे पैकेट है, जैली का, यह बजार में एजिली वैलिबल होता है, यह आपको सानी सी मिल जाएगा, यह हम पूरा पैकेट जो है, दो कब पानी में डाल देंगे, यह 80 ग्रा तो आएज को हम गरम पानी में शामिल कर लेते हैं, पानी को बॉल आने शुरू होगे हैं, बिसमिल्ला रख्मान रख्मान रहेम, चम्मत मुचल से चलाते रहेंगे, ताकि यह घृतियाना बने, कच्छा पान इसका दूर हो जाए, तो हम इसको उतार लेंगे, कच्छा पान इसका दूर हो जाए, जाए, जाए जाए, को इसको ताकि प्रॉट्छ भॉट्छ बैंगे, यह जाए, आप मुट्रिब दिजाइन के निकाल सकते हैं, लिए यह जाए लिए को देड़के लिए, हम बबेर भान ये उतार लेंए, यादर रख्ीश के बॉन्ना इसको निकालनें आहाई, और मजीद 30-35 मिनट तक इसको ठंडा होने देंगे आप को इसी पर सांचा और या बर्तन ले सकते हैं लेकिन जाद रखिए कि इसको ठंडा होने के बाद ही कटिंग करेंगे इसमें नाजीन दू को बाल आ चुके हैं तब हम इसमें तीन सबस अलाइचिया शामिक कर लेंगे और हनकी कर देंगे इसकी किसके बाद नाजीन इसमें हम कस्टर्ड और चीनी शामिल कर लेंगे के तो एगे कस्टर्ड ब्लच टेंगे अग्याल sì असे काप दूद में ऊसे इसया मिसमें कर देते हैं अध्याए थी है लेई सबस्क्राइब व्यक्राइब मिसमें शामिल कर देंगे और चम्मच को म मसंसर चलाते रहेंगे तक कि इसमें लंप्स ना बन पाई तो आई इसमें चीनी भी डाल लेते हैं नाजीन चीनी आप चाहें तो ज़्यादा डाल सकते हैं मीठा कम और तेज कर सकते हैं अब इसको मुसलसल चलाते रहेंगे जब तक के कस्ट्ट का पाउडर जो है वह चीना दूद में पक न जाए बिसमिल्ला रभान इमनाजीन जे देखिए हैं हमारा कस्ट्ट भी तियार हो चुकर है अब लोगोंने इतना ही थीक रखना है इससे ज़्यादा थीक नहीं करना क्य कर लेते हैं और मुझीद थंडा होने के लिए रख देते हैं 10-15 मिना तक अब इसके आम पीस कर लेंगे कि अब देखिए कर देखिए का और मुझी लोगोंने को फुक क्वारे सकते हैं कि यह देखिए इतनी हम लोगों ने जमा लेनी इसको इतना ठंडा कर लेना इसको यह देखिए कि ते सख्त होगे हाड होगे बिल्कुल भी नहीं निकल रही इसको हम चमच के मदद से कटिंग करने के बाद निकाल लेंगे नाजी निस्ता से हम एक एक करकस के अंदर जो है वो कस्चट को कस्चट में जैली को सजा लेंगे इस तरह से देखिए यह जबरदास्त वाजी वाजी वाज क्या खुबसूरत लग रहे यह देखिए आपने इसी तरह से डाकुरेट कर लेना है आप चाहिए तो इसमें बनाना के शामिल कर सकते हैं